दोस्तों, खेल खत्म यहाँ पे आपके यार Control Panel का। बाय बाय टाटा, शुक्रिया, जो करना है कर लो, क्योंकि अब ये खत्म होने जा रहा है। यस यार, अभी तक आपने न्यूज़ सुनी है कि नहीं? Control panel one of the मैं बोल सकता हूँ इंपॉर्टेंट ऐप था अपना विंडोज़ में। काफी सारी चीजें अपनी यार इससे हम लोग करते थे, नेटवर्क वाला हो गया या फिर आपको पावर ऑप्शन हो गया, और ऐसे कितनी सारी चीजें थी। इलेवन टेन सब पे सपोर्टेड था। Control Panel तो यार बहुत टाइम से चलता हो रहा है, बट आफ्टर फोर्टी ईयर Microsoft वाले इस बवाल चीज को यार बंद करने जा रहे हैं। अच्छा चलो इस पे बातचीत तो करेंगे, साथ में एक मजे की चीज क्या है, इसके बंद होने के साथ ही भाई windows 12 की बातचीत यहाँ पे ज्यादा निकल के आ रही है। क्या कुछ सीन है सब बताता हूँ। अब सबसे पहले दोस्तों एक मजे की बात आपको बताऊं, हमने यार चैनल पे आप देखोगे ना दो तीन साल पहले भी मैंने बना रखा है Control Panel रिमूव वाली, वो सब भाई तब भी न्यूज आ रही थी और अभी भी वैसा ही कुछ है, बट इस बार थोड़ा कंफर्मेशन हो गई है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि इस बार माइक्रोसॉफ्ट के खुद से आर्टिकल ने ये चीज प्रूव करी है। दिखाता हूं आपको क्लियर कट। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम पीसी पे तो आ गया हूँ, अब आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले अगर आप Control Panel नहीं जानते हो तो वो भी दिखा देता हूँ। वैसे ऐसा चांस बहुत कम है कि आप Control Panel को नहीं जानते होगे। ये वाला अपना ऐप है, इसके अंदर बहुत सारी अनइंस्टॉल करते थे हम लोग, आपको याद होगा। इवन यहाँ पे नेटवर्क की भी सेटिंग्स नहीं रहती थी अपनी, ये इधर जाके और backup वाला ये काफी यूज होता था भाई। windows 10 तक तो काफी यूज था, अब 11 में थोड़ा सा कम हो गया, तब भी काफी चीजों में यूज तो आ ही जाता है। तो ये अपना Control Panel भाई साहब था, और इसका रिप्लेसमेंट तो आप लोग जानते हो सेटिंग ऐप है। मोस्टली ज्यादातर फीचर आपको सेटिंग ऐप में ही अब देखने को दिख जाते हैं, ज्यादातर चीजें आप यहीं से मैनेज कर सकते हो और अच्छा कर दिया, ये चीज तो है यार। तो अब इसका एंड है। अब ये देखो यार, ये सब सब वेबसाइट्स आ गई जहां पे आपको ये न्यूज व्यूज दिख जाएगी, और नॉट जस्ट ये वेबसाइट, ये आप ऑफिशियल न्यूज आर्टिकल देख सकते हो, ये माइक्रोसॉफ्ट का है। ये देखो यार माइक्रोसॉफ्ट वाले, और सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन टूल के अंदर आप देखोगे तो ये कुछ अपने इनके टूल्स है जो मेजर है। इसमें आप Control Panel में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आप आराम से पढ़ सकते हो, और ये लोग प्रोसेसिंग में है जहाँ पे ये सारे फीचर्स को आप सेटिंग ऐप में डाल रहे हैं, और एक बार ये चीज हो जाए खत्म, खेल खत्म आपके Control Panel भाई साहब का। तो ये है कुछ, यहाँ पे आप इंफॉर्मेशन रीड आउट कर लेना, थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। बाकी मेन लाइन अपनी ये रहने वाली है, many of the settings in control panel are in process of being migrated to settings app. यहाँ पे अपना खेल खत्म होता है। तो Control Panel का यही सीन था, मतलब ये ऑफिशियल मैंने आपको दिखा दिया। ठीक है दोस्तों, ये कंप्लीटली सीन था। अब आप क्या कर सकते हो, हम क्या ही कर सकते हैं, हमारा तो कुछ यार है नहीं वैसे देखा जाए तो, बस यही है कि इंजॉय मारो और क्या। देखो वैसे सही बताऊं तो Control Panel को काफी टाइम हो चुका है। आप अगर नोटिस करोगे सेवन, विंडो सेवन में भी आई गेस था ही अपना, और काफी यूज हम लोग करते थे। मुझे आज भी याद है लैन वैन के कनेक्शन याद होगा आपको, इसके अंदर से चेंज करने लोग जाते थे, आईपी चेंज करते थे। इसके अलावा Control Panel का आपको एट के अंदर भी काफी यूज था, टेन के अंदर तो भाई लाइफ लाइन मतलब सबसे ज्यादा वहां पे यूज हुआ है। चालीस साल के आसपास जो टाइम पीरियड है ये सब विंडोज में ही काफी यूज हुआ है। और इवन इलेवन जो अभी लेटेस्ट चल रही है, अभी सबसे ज्यादा पॉपुलर, वहां पे भी आपको Control Panel दिख जाता है। तो देखा जाए मोर ओवर यार ये सारे विंडोज के वर्जन पे आ रहा था, बट अब टाइम आ गया है। एक तो हाँ इसका ओल्ड इंटरफेस को ये लोग चेंज खास कर नहीं पाए, देखा जाए तो भाई चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि सेटिंग्स ऐप ही जो अपना है उसके अंदर ही ये सारी जितनी भी इसकी सेटिंग वेटिंग है सब मूव हो रही है। और आज के टाइम पे तो ऐसा सीन है, आपको मोस्ट ऑफ द सेटिंग जो है वो सेटिंग ऐप में मिल जाएगी, आपको Control Panel में जाना नहीं पड़ेगा। यही सब चीजें, मतलब एक ही चीज के लिए दो ऐप, वही वाली बात हो गई ना। और Control Panel अपना ओल्ड भी काफी है, तो इस कारण शायद इसको अंत आपको स्वीकारना पड़ेगा दोस्तों। अब दिल पे हाथ रख के आपको अलविदा कहना पड़ेगा, है ना। ये कंप्लीटली दोस्तों Control Panel का सीन था। अब ये चीजें कंफर्म हो गई है। एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे यार क्यों लोग बोल रहे हैं विंडोज का भी नेक्स्ट वर्जन ऑलमोस्ट कंफर्म।
इसके बाद सबसे बड़ा रीजन क्या है, देखो अगर आप Control Panel देखोगे राइट now आपका विंडोज 11 पे ये मिलता है, और विंडोज 11 का जो अपकमिंग वर्जन है 24H2 की यहाँ मैं बात कर रहा हूँ, ये वर्जन अभी आने वाला है, 10-15 दिन के अंदर आपके कंप्यूटर पे आ जाएगा। ये विंडोज 11 का एक ही अपडेट आता है साल में और वो अपडेट है। देखा जाए तो इस अपडेट के अंदर भी यार Control Panel अपने को मिलता है, मतलब यहाँ पे भी हटा नहीं है, एक चीज यार दिमाग में रखना। तो इससे होता क्या है क्लियर कट कि अगला जो नेक्स्ट वर्जन आएगा विंडोज का वहां Control Panel हट सकता है, मोस्टली चांस है। नेक्स्ट वर्जन जो अपना है वो यार windows 12 यार कंप्लीट एडिशन हो सकता है, जहां पे आपको ये सारी चीजें न्यू मिलेगी और Control Panel भाई साहब वहां पे हट चुके होंगे। तो मोस्ट चांसेस है कि यार नेक्स्ट साल windows 12 तो आ जानी चाहिए। वैसे तो इसी साल काफी हद तक कंफर्मेशन थी, अभी भी कुछ पता नहीं है लास्ट साल के लास्ट में क्या हो जाए, बट चांस अब यार प्रॉपर हो चुके हैं, नेक्स्ट ईयर की अब बातचीत चलेगी तो वहां Control Panel हट जाएगा। ये कंप्लीटली सीन था, होप सो आपको पसंद आया। अलविदा Control Panel हमारी तरफ से भी आपको। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।